नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक बात फृष से आप सभी का बहुत बहुत स्वागता आज हम आर पास एक टेक्नो का मोबाल है टेक्नो स्पार्क 6 और आज हम आपको इस वीडियो के माद्वा से बताई है, कि अगर आपको कोई भी नंबर बार बार कोल कर करकर परicheन करता है तो आप उस नमबर को blacklist में add करकर किस परकार से उस नमबर से शुटकारा पास सकते हो और अगर आपसे कोई भी नमबर गलती से blacklist में चला जाता है तो आप उस वह किस परकार से बहुत ही आसानी से blacklist से remove कर सकते हो तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं किसी भी नमबर को blacklist में किस परकार से add किया जाता है तो आपको dialer पर जाना है जिस भी नमबर को आपको blacklist में add करना है यह आई आ रहा है इसके उपर आपको click करना है यहाँ पर click करने के बाद में option खुलेगा block और save है,आपको ब्लॉक कर देना है क्या झाल कर गया है. इसी परकार से जितने भी नंबर को आपको ड्रॉक करना है ब्रोसेश सेम आपका नंबर होने चला जाएगा और ब्लैकस में चला जाएगा और उस नंबर से आपके तो इसके लिए भी आपको डायलर पर जाना होगा डायलर पर जाने के बाद में आपको यह थ्री डॉट्स आपको देखने को मिलेंगे आपको यहां पर त्री डॉट्स के उपर आपको क्लिक करना है और यहां पर सेटिंग में आपको आजाना है सेटिंग में जैसे आएंगे यहां पर काफी सारे sub option आमेज मिलेंगे, यहां पर block number है, आपको इसके उपर क्लिक करना है और जो भी number आपने blacklist में add किये तो सारे के सारे number यहां पर आपको देखने को मिलेंगे, इसको पर remove करना है, unblock आप करते चले जाएए, और वो blacklist से हमारे remove होते चले जाएगे, यह दे टेको स्पार्क शिक्स ऐर देगा दूस्तों कितनी आसानी से हमने अमारे टेकों सब्सक्राइब करना मत पूलिएगा जय हिंद जय भारत